हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं Gall Bladder. तो जैसा कि आपको पता है, Gall Bladder को आयुर्वेद के अंदर पित्ताशय भी कहा गया है। तो जो Gall Bladder है वो क्या है? Extra hepatic biliary apparatus. Extra biliary hepatic apparatus हम क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो बाइल का जो फॉर्मेशन होता है वो आपको पता है लीवर में होता है, लेकिन जो बाइल कलेक्ट होता है वो किसके अंदर होता है? Gall Bladder के अंदर कलेक्ट होता है, और कंसंट्रेट भी किसके अंदर होता है? Gall Bladder के अंदर होता है। इस वजह से जो Gall Bladder है उसको हम एक्स्ट्रा हिपेटिक बिलियरी अपार्टस भी बोलते हैं। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, biliary apparatus collect bile from liver. ये जो बिलियरी अपार्टस होता है वो बाइल कलेक्ट करता है लीवर में से, फिर उसके बाद में वो स्टोर करता है Gall Bladder के अंदर, और उसके बाद में ये ट्रांसमिट कहाँ पे करता है? Gall Bladder. जो Gall Bladder होता है वो बाइल डक्ट के थ्रू ट्रांसमिट करता है इसको सेकेंड पार्ट ऑफ ड्यूडेनम के अंदर। जब हम ड्यूडेनम पढ़ेंगे तब हम इसके बारे में बात भी करेंगे अच्छे से और अच्छे तरीके से। उसके बाद में जो ये अपार्टस है, ये जो बिलियरी अपार्टस है वो किस किन किन क्या क्या चीज़ों से कंसिस्ट करता है वो हम देखते हैं। तो इसके अंदर एक तो राइट और लेफ्ट हिपेटिक डक्ट होती है, जो कि किससे आ रही होती है? लीवर से आ रही होती है। उसके बाद में एक कॉमन हिपेटिक डक्ट होती है, राइट और लेफ्ट हिपेटिक डक्ट से ही कॉमन हिपेटिक डक्ट बनती है। फिर कॉमन हिपेटिक डक्ट जो होती है वो आप देखोगे आगे जाकर सिस्टिक डक्ट में चली जाती है, और जो सिस्टिक डक्ट होती है वही Gall Bladder में जाती है। फिर उसके बाद में अगर आप नीचे की साइड आओगे तो जो Gall Bladder है, Gall Bladder से जो कंसंट्रेटेड बाइल है वो बाइल डक्ट में जाता है, और बाइल डक्ट के थ्रू कहाँ पर खुलता है? ड्यूडेनम के सेकंड पार्ट के अंदर जाके खुलता है। आप यहाँ पर डायग्राम के अंदर अच्छे से देख सकते हो। जैसा कि आपको पता है जो पोर्टा हेपेटिस होता है वो लीवर के अंदर होता है, और जो पोर्टा हेपेटिस होता है वो पोस्टीरियर और इंफीरियर सरफेस जो होती है लीवर की वहां पर प्रेजेंट होता है। फिर उसके बाद में अगर आप अच्छे से देखोगे तो यहाँ पर आप डायग्राम में देखो, सबसे पहले तो राइट और लेफ्ट हिपेटिक डक्ट है, उससे बनी कॉमन हिपेटिक डक्ट। तो ये बाइल सबसे पहले तो आया सिस्टिक डक्ट के थ्रू Gall Bladder के अंदर। फिर आप Gall Bladder को अगर आप अच्छे से देखोगे तो Gall Bladder के अंदर नेक होती है, बॉडी होती है और फंडस होता है Gall Bladder का। तो इस Gall Bladder के अंदर ये कंसंट्रेटेड हुआ, कंसंट्रेटेड होने के बाद में जब जरूरत पड़ेगी बाइल की तो वो बाइल डक्ट के थ्रू बाइल डक्ट के थ्रू वो कहाँ पे जाके खुलेगा, ड्यूडेनम के सेकंड पार्ट के अंदर जाके खुलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो बाइल डक्ट और जो पैनक्रिएटिक डक्ट होती है, यही दोनों मिलकर मेजर ड्यूडेनल पेपिला बनाती है। इसी को ही हम बोलते हैं एम्पुला ऑफ वाटर। फिर उसके बाद में जो पैनक्रिएटिक डक्ट होती है, एक तो जो मेजर पैनक्रिएटिक डक्ट है वो बाइल डक्ट के साथ मिलके क्या बना रही है, मेजर ड्यूडेनल पेपिला बना रही है। उसके बाद में जो एसेसरी पैनक्रिएटिक डक्ट होती है उससे ही क्या बनता है, माइनर ड्यूडेनल पेपिला। जो मेजर पैनक्रिएटिक डक्ट होती है उससे ही एसेसरी पैनक्रिएटिक डक्ट निकलती है। फिर आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर ड्यूडेनम की वॉल, जो वॉल होती है वो बताई, बताई हुई है यहाँ पर। तो गाइज ये एक सिंपल सी चीज़ थी। अगर आपसे कभी भी एग्जाम में पूछा जाए Gall Bladder या एक्स्ट्रा हिपेटिक बिलियरी अपार्टस या बिलियरी अपार्टस, तो आपको ये डायग्राम बनाकर आना है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इसको आपको समझा दिया। फिर उसके बाद में हम बात करते हैं Gall Bladder के कुछ फंक्शंस के बारे में और कुछ जो स्पेशल फीचर्स हैं उसके, उसके बारे में। तो जैसा कि आपको पता है जो Gall Bladder का शेप है वो कैसा है, पियर शेप का है। उसके बाद में जो इसकी सिचुएशन है Gall Bladder की वो आपको पता होगा, फोसा ऑफ Gall Bladder में ये सिचुएटेड होता है। और ये जो होता है ये राइट लोब होता है लीवर का, वहां पे सिचुएटेड होता है इंफीरियर सरफेस के ऊपर। जो राइट लोब होता है लीवर का वहां पे सिचुएटेड होता है, वहीं पर ही जो राइट लोब होता है वहीं पर ही फोसा ऑफ Gall Bladder होता है। फोसा का मतलब होता है गड्ढा, एक गड्ढे टाइप होता है, उसके अंदर ये जो Gall Bladder होता है वो वहां पे जाकर रह-, रहता है। तब हम लीवर देखेंगे तब हम जो Gall Bladder की सिचुएशन है वो भी अच्छे से देख लेंगे एक बार। फिर उसके बाद में जो कैपेसिटी होती है Gall Bladder की वो होती है फिफ्टी एम एल। फिर उसके बाद में जो Gall Bladder होता है वो रिजर्वियर का काम करता है, मतलब इकट्ठा करने का बाइल का, और ये कंसंट्रेट करता है बाइल को। फिर उसके बाद में जो Gall Bladder के जो पार्ट्स हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया Gall Bladder को तीन पार्ट्स के अंदर बांटा गया है, फंडस, बॉडी, नेक। फिर उसके बाद में, अ, एक नाम आता है कैलोट ट्राइंगल। बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कैलोट, अ, जो ट्राइंगल होता है वो किस काम में आता है। तो जब कैलोट जो ट्राइंगल होता है वो रिमूवल ऑफ Gall Bladder के टाइम में काम आता है। जो रिमूवल ऑफ Gall Bladder को हम क्या बोलते हैं, कोलिसिस्टेक्टोमी बोलते हैं। इसके अंदर क्या किया जाता है, जो सिस्टिक आर्टरी होती है उसे हम कट करते हैं, अ, कैलोट ट्राइंगल के अंदर। तो कैलोट ट्राइंगल एक फाइंडिंग होती है सिस्टिक आर्टरी को ढूंढने की। फिर उसके बाद में हम देखते हैं जो Gall Bladder की ब्लड सप्लाई क्या है। तो जो ब्लड सप्लाई है वो है सिस्टिक आर्टरी, और यही किसकी ब्रांच है, ब्रांच ऑफ हिपैटिक आर्टरी। फिर उसके बाद में इसका वेनस ड्रेनेज क्या है, सिस्टिक वेन। ये जो होता है ये डायरेक्टली ड्रेन करता है पोर्टल वेन के अंदर।
फिर उसके बाद में जो लिम्फेटिक ड्रेनेज है वो क्या है, सिस्टिक लिम्फ नोड्स। फिर उसके बाद में जो नर्व सप्लाई है वो है सिंपैथेटिक टी सेवन से लेके टी नाइन और पैरासिम्पैथेटिक है वेगस नर्व। फिर उसके बाद में जैसा कि मैंने आपको बताया जो ये कोल वर्ड है, कोल वर्ड जो होता है वो Gall Bladder के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे कि हिपैटिक वर्ड जो होता है वो लीवर के लिए यूज़ किया जाता है, उसी तरीके से जो एक कोल वर्ड है वो Gall Bladder के लिए यूज़ किया जाता है। उसके बाद में हम देखते हैं अप्लाइड एस्पेक्ट। तो अप्लाइड एस्पेक्ट के अंदर आपको तीन चार चीज़ें लिखनी है सिर्फ और सिर्फ। इन्फ्लेमेशन ऑफ Gall Bladder को हमने क्या बोला, कोलिसिस्टाइटिस। उसके बाद में आपने बहुत बार देखा होगा पथरी भी पड़ जाती है, स्टोन पड़ जाता है Gall Bladder के अंदर। फिर उसके बाद में जो रिमूवल ऑफ Gall Bladder होता है उसको ही हम कोलिसिस्टेक्टोमी बोलते हैं, ये भी आपको पता होगा। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो आगे Gall Bladder को ही क्या बोला गया है, कोलिसिस्टिस बोला गया है। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो डायग्राम है ये मैंने आपको पहले बता दिया था। एक तो राइट हिपैटिक डक्ट होती है, एक लेफ्ट हिपैटिक डक्ट होती है, उससे ही बनती है कॉमन हिपैटिक डक्ट। और जो कॉमन हिपैटिक डक्ट होती है वो बाइल को लेकर आती है सिस्टिक डक्ट के अंदर, फिर वो स्टोर होता है Gall Bladder के अंदर। कंसंट्रेट होने के बाद में वो जो होता है वो बाइल डक्ट के थ्रू, अ, जो सेकंड पार्ट होता है ड्यूडेनम का उसमें चला जाता है। फिर आपने देखा होगा जो Gall Bladder होता है उसके तीन पार्ट्स होते हैं, नेक, बॉडी और फंडस। फिर उसके बाद में आपने शेप देखी, पियर शेप का होता है, कैपेसिटी थर्टी एम एल से लेके फिफ्टी एम एल होती है, और ये लॉन्ग कितना होता है, सात से दस मीटर लॉन्ग होता है, ब्रॉड होता है तीन सेंटीमीटर, और वेट किस इसका कितना होता है, दो से ढाई आउंस होता है इसका वेट। पार्ट्स मैंने आपको बता ही दिया, बॉडी, फंडस, नेक, और इसके फंक्शन क्या है एक बार हम वापस से देख लेते हैं। रिजर्वियर ऑफ बाइल, बाइल का इकट्ठा करने का काम करता है ये। रिलीज ऑफ स्टोर्ड बाइल, जो इसके पास कंसंट्रेटेड बाइल स्टोर है उसको रिलीज करता है। फिर उसके बाद में absorption of water and concentration of bile, जैसा कि मैंने आपको बताया। फिर regulate the pressure by the biliary system by contraction and dilation, ये जो होता है ये प्रेशर को भी रेगुलेट करता है बिलियरी सिस्टम के थ्रू, कॉन्ट्रैक्शन और डायलेशन के थ्रू। तो गाइज यही चीज़ें थी Gall Bladder के अंदर, इससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है Gall Bladder के अंदर। I hope guys मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।